डियर स्टूडेंट्स, मैं रवि सर और आप सभी का स्वागत है vsk vidyasagar singh के चैनल पर। तो आज हम लोग करने वाले हैं ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम 2023 का chemistry का objective सॉल्यूशन। तो चलिए हमारे साथ बने रहिए। ये हमारा सेट आई है, सेट आई है, तो आपको घबराना नहीं है, आपका कोई भी सेट कोड हो, हम 70 का 70 सॉल्यूशन करवा रहे हैं, पूरा सही सही सॉल्यूशन। आप लोग अपना क्वेश्चन पेपर खोल करके बैठ जाइए और हमारे साथ मिलाते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके ऑक्सीकरण से एसीटोन प्राप्त होता है? तो इसका आंसर सीधा सीधा हो जाएगा C H three C H O H H C H three से होता है। इसका आंसर सी हो जाएगा, पहला का ऑप्शन नंबर सी। हमारा अगला प्रश्न है, सेकेंडरी एमीन का क्रियाशील मूलक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा A, N H. N H क्या होता है? क्रियाशील मूलक होता है उसका। अगला प्रश्न है, C H three C H N H two C H three का यू पी एस सी नेम यानी कि I U P S C name of C H three C H N H two C H three is, इसका आंसर हो जाएगा सी। तीसरा का option number C, propane two amine. अगला प्रश्न है हमारा चौथा प्रश्न है अगला, जिसका कहना है प्राइमरी एमीन की अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से कराने पर निम्नलिखित में से कौन बनता है? तो इसका आंसर हो जाएगा
सीधा सीधा ए, एक एल्केन यानी कि एन एल्केन, ये एन एल्केन, इसका आंसर हो जाएगा ए, चौथा का ऑप्शन नंबर ए।
अगला हमारा पांचवा, पांचवा नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में सबसे प्रबल क्षारीय कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा B, C H three whole twice N S, C H three N S whole twice N S. Which of the following is the most basic? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पाँच नंबर का बी ऑप्शन। और अगला प्रश्न है छः नंबर, निम्नलिखित में कौन हिंसबर्ग अभिकर्मक है? इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। हमारा अगला प्रश्न है, जब एसिटामाइड की अभिक्रिया बी आर टू के ओ से कराई जाती है तो निम्नलिखित में कौन बनता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एसीटोन, यानी कि which of the following is formed when acetamide reacts with B R two K O H, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ए, ए एसीटोन, एसीटोन। इसका आंसर हो जाएगा क्या? एसीटोन। हमारा अगला प्रश्न है आठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित संक्रमण तत्वों के आयनों में कौन अनुचुंबकीय है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सीधा सीधा B, B C U two plus, इसका आंसर हो जाएगा आठ नंबर का बी। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसे मुद्रा धातु कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सी यू ए जी और ए यू को बोला जाता है मुद्रा धातु, यानी कि coin, coinage metals, coinage metals बोला जाता है उनको। अगला और दसवां, दसवां प्रश्न है हमारा, संवहनीय यौगिकों के लिए सबसे पहला महत्वपूर्ण सिद्धांत किसने दिया? तो इसका आंसर होगा C, Werner, Werner, who gave the first important theory of the coordination compounds. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, वर्नर।
दस नंबर का सी ऑप्शन। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक द्विक लवण है? द्विक लवण कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा potassium. Potassium example of a double salt. हमारा अगला और बारहवां प्रश्न है, ये थोड़ा को लेकर ही ऐसा था, तो चलिए हम लोग पढ़ देते हैं इसको। निम्नलिखित में से कौन बाउंडेड लिगेंड है? एक बार और पढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन बाउंडेड
लिगेंड है? निम्नलिखित बारह नंबर प्रश्न है, निम्न
से कौन बाउंडेड लिगेंड? आंसर हो जाएगा बी, बारह का ऑप्शन बी इथिलीन डाइमेनिन। हमारा अगला प्रश्न है, तेरह नंबर प्रश्न है, तेरह नंबर का ये समीकरण दिया हुआ है, पीटी में ऑक्सीकरण की संख्या पूछ रहा है, तो इसका आंसर होगा जस्ट सीधा सीधा बी। यहाँ पे निकाल के दिखा दिया गया है, हमने किया है, निकाला है, तो आप भी निकाल के चेक कर लीजिएगा, आपका भी तो वही आएगा। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन विनाइल हैलाइड है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी। हमारा अगला प्रश्न है, चौदह का हो गया, पंद्रह पंद्रह नंबर प्रश्न है, पंद्रह नंबर प्रश्न है, एन ए सी एल के जलीय घोल के वैद्युत अपघटन से कैथोड पर निम्नलिखित में से कौन मुक्त होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सोडियम। सोडियम यानी कि which of the following is deposited at cathode on electrostatic electrolysis of N A C L solution. इसका आंसर सोडियम, सोडियम। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा सोलहवां नंबर प्रश्न है, सोलह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन विलयन में विद्युत विद्युत का संचालन करते हैं? निम्नलिखित में सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन विलयन में विद्युत का संचालन करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, वैद्युत अपघटय। वैद्युत अपघटय अनअपघटय अपघटय होता है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइटिस। हमारा अगला प्रश्न है, ए बी सी और डी धातुओं के मानक इलेक्ट्रोड विभव क्रमशः minus three point zero five volt, minus one point six six volt, minus zero point four four zero volt और प्लस जीरो पॉइंट एट वोल्ट है। तो इनमें किस धातु की अवकरण क्षमता ठीक होगी? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ऑप्शन नंबर ए। हमारा अगला अठारहवां नंबर प्रश्न है, अठारहवां नंबर प्रश्न बोल रहा है किसी चालकत्व सेल का सेल स्थिरांक कितना होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एल बाई ए। हमारा अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर प्रश्न, रासायनिक अभिक्रिया टू ए बी एरो सी के दर को निम्नलिखित में से किसके द्वारा निरूपित किया जा सकता है? तो इनमें से सभी के द्वारा इसको निरूपित किया जा सकता है, यानी कि rate of chemical reaction two A B arrow C can be represented by the which of the following. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज. क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ दीज हमारा हो जाएगा।
हमारा अगला प्रश्न है, बीस नंबर प्रश्न कह रहा है, एक रासायनिक अभिक्रिया के वेग समीकरण को निम्नलिखित रूप से निरूपित किया जाता है। तो इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा, मतलब कि वेग बराबर के into A A B square, यदि ए के सांद्रण को स्थिर रखकर बी का सांद्रण तिगुना कर दिया जाए तो वेग पूछ रहा है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है, वेग पूछ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, नौ गुना हो जाता है। अगला प्रश्न में चलते हैं, इक्कीस नंबर प्रश्न। इक्कीस नंबर प्रश्न कह रहा है, किसी रासायनिक अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ताप पर। किस पर? ताप कर, करता है। हमारा अगला बाईस नंबर प्रश्न है। बाईस नंबर प्रश्न कह रहा है, इनमें से किसमें ईस्टर बंध है? इनमें से किसमें ईस्टर बंध है? तो इसमें टेरिलीन में होता है क्या, ईस्टर बंध होता है। हमारा अगला तेईस नंबर प्रश्न है। तेईस नंबर प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन ताप दृढ़ प्लास्टिक है? ताप दृढ़ प्लास्टिक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, बेकेलाइट। वो नायलॉन सिक्स सिक्स नहीं होगा, ये होगा बेकेलाइट। ठीक है, चलिए हम अगला प्रश्न देखते हैं, चौबीस नंबर प्रश्न। चौबीस नंबर प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन पॉलीएमाइड है? पॉलीएमाइड होता है नायलॉन सिक्स सिक्स। यहाँ पे भी आपको, आप लोग का गलती हो सकता था नायलॉन सिक्स सिक्स पे और यहाँ नायलॉन सिक्स सिक्स सात, तो यहाँ पे देख करके टिक मारिएगा अपना क्वेश्चन पढ़ करके। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं, पच्चीस नंबर क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसका उपयोग एंटासिड के रूप में होता है? मतलब कि किस, किसका, इनमें से किसका उपयोग एंटासिड के रूप में होता है? तो इसका हो जाएगा ए, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। हमारा अगला प्रश्न है, सैकरिन है एक, सैकरिन है एक, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, मीठा अभिकर्ता, यानी कि चीनी के जैसा ही होता है, मतलब कि जब शुगर वुगर होता है तो चीनी की जगह पे इसका यूज़ किया जाता है सैकरिन का। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका उपयोग साबुन के रूप में होता है? आ गया, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, सी सत्रह एच पैंतीस सी डब्ल्यू एन ए। अगला प्रश्न देखते हैं, अट्ठाईस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन प्रति ऑक्सीकारक है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी, लेसिथिन, सिट्रिक अम्ल, विटामिन ई, ये तीनों के तीनों जो है क्या है, प्रति ऑक्सीकारक है। अगले प्रश्न में चलते हैं, अगला प्रश्न है उनतीस नंबर प्रश्न, ये इसका समीकरण दिया हुआ है, इसका यूपीएससी नेम पूछ रहा है, आईयूपीएसी नेम, तो इसका आंसर हो जाएगा C, two bromo two methyl propane. ठीक है, अगले प्रश्न में चलते हैं, तीस नंबर प्रश्न है, एल्किल हैलाइड का उपयोग निम्नलिखित में से किसके निर्माण में होता है? तो इसमें भी हो जाएगा डी, इनमें से सभी, all of these, alkane, alkene, alcohol सब होता है। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस यौगिक का शून्य द्विआघूर्ण है? तो इसका आंसर हो जाएगा C, C C L four, C C L four, यानी कि जीरो डिपॉल मोमेंट किसका होता है, सी सी एल फोर का, इकतीस का ऑप्शन नंबर सी। बत्तीस नंबर पर चलते हैं, बत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, जिंक और जल के साथ क्लोरोफॉर्म के अवकरण से प्राप्त प्राप्त होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, मेथेन, मेथेन प्राप्त होता है। ठीक है, अगले प्रश्न में चलते हैं,
निम्नलिखित में से कौन आयोडोफॉर्म परीक्षण नहीं देगा? तो इसका आंसर हो जाएगा D, benzyl alcohol, benzyl alcohol. अगले प्रश्न में चलते हैं, ब्यूटेन। चौंतीस नंबर प्रश्न है, ब्यूटेन टू ऑल है एक क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सेकेंडरी अल्कोहल है। क्या है? सेकेंडरी अल्कोहल। चौंतीस नंबर का ऑप्शन नंबर बी। अगले प्रश्न में चलते हैं, पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन जल में घुलनशील है? तो इसका आंसर हो जाएगा A, C S three O S, so simple. अगला प्रश्न है छत्तीस नंबर प्रश्न, लोहे का मुख्य ऑक्साइड अयस्क है। इसका तो सभी को पता होता है, हेमेटाइट, आप लोगों ने मारा भी होगा, सही है। चलते हैं सैंतीस नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किसमें ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण व्यवस्था प्लस टू है, अवस्था प्लस टू है, यानी कि in which of the following oxidation state of oxygen is plus two. तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एफ टू ओ, ये वाला एफ टू ओ हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। अड़तीस नंबर प्रश्न, अड़तीस नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन रेडियो एक्टिव उत्कृष्ट गैस है? कौन रेडियो एक्टिव उत्कृष्ट गैस है? तो इसका आंसर हो जाएगा D, R N. R N जो है रेडियो एक्टिव उत्कृष्ट गैस है। अगला हमारा प्रश्न है उनचालीस नंबर, निम्नलिखित में से किस उत्कृष्ट गैस के द्वारा सबसे ज़्यादा यौगिक बनाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, एक्स ई। क्या होता है? D X E. अगला प्रश्न है चालीस नंबर प्रश्न हमारा कह रहा है, चालीस यहाँ पे देख नहीं लेकिन चालीस प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन ध्रुवीय यौगिक है? निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन ध्रुवीय यौगिक है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एस ओ टू। अगले प्रश्न में चलते हैं, हमारा अगला प्रश्न है इकतालीस नंबर प्रश्न है। इकतालीस नंबर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन प्रथम संक्रमण श्रेणी का सदस्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा A, N I. N I जो है प्रथम संक्रमण श्रेणी का सदस्य है, यानी कि which of the following is a member of first transition series. तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एन ई। ठीक है, अगले प्रश्न में चलते हैं बयालीस नंबर प्रश्न। बयालीस नंबर प्रश्न बोल रहा है C O two plus Z बराबर ट्वेंटी नाइन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है? सी ओ टू
इलेक्ट्रॉनिक व्यास क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
अठारह A R three D nine. अपना भी क्वेश्चन पेपर में मिला लीजिएगा, देखिए इसका भी आंसर हो जाएगा अठारह A R three D nine. अगला प्रश्न में चलते हैं तैंतालीस नंबर प्रश्न, ये कह रहा है निम्नलिखित में से कौन कार्बोहाइड्रेट प्रकृति प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? प्रकृति प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सेलुलोज। सेलुलोज जो होता है वो प्रकृति में प्रचुर मात्रा में, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। ठीक है, अगला चलते हैं, हमारा अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन डाइसैकेराइड दूध में उपस्थित रहता है? तो इसका आंसर हो जाएगा A B lactose. B B B answer हो जाएगा लैक्टोज। चौवालीस नंबर का ऑप्शन नंबर बी लैक्टोज, ठीक है, लैक्टोज। अगले प्रश्न में चलते हैं, पैंतालीस नंबर प्रश्न। ये कह रहा है विटामिन ए का रासायनिक नाम निम्नलिखित में से कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी रेटिनॉल, ठीक है। अगला प्रश्न में चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन विटामिन जल में घुलनशील है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, बी और सी। बी और सी क्या है? जल में घुलनशील है। अगला प्रश्न पे चलते हैं, निम्नलिखित में से किसे इंसुलिन स्रावित होता है? Which from which of the following is insulin secreted? तो इसका आंसर हो जाएगा बी अग्नाशय, अग्न्याशय, ठीक है। अगले प्रश्न में चलते हैं, विटामिन ई वाला अड़तालीस नंबर प्रश्न है। अड़तालीस नंबर, विटामिन ई की कमी से निम्नलिखित में से कौन सा रोग होता है? विटामिन ई की कमी से, तो इसका आंसर हो जाएगा सी जनन क्षमता कमी, क्योंकि option number A beri beri है तो वो तो बी विटामिन बी से होता है, एस बी ए से होता है, इनमें से कोई नहीं तो होगा नहीं। इसका आंसर हो जाएगा ए, ए सी जनन क्षमता की कमी होता है, एंटीफर्टिलिटी।
हमारा अगला प्रश्न है उनचास।
नंबर प्रश्न बोल रहा है प्राकृतिक रबर निम्नलिखित में से किसका बहुलक है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी, उनचास का ऑप्शन नंबर सी आइसोप्रीन का। किसका है? आइसोप्रीन का है। Natural rubber is a polymer of which of the following, तो इसका आंसर हो जाएगा सी आइसोप्रीन। अगला प्रश्न पे चलते हैं, एंजाइम होते हैं, एंजाइम होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पचास नंबर का C, option number C, enzyme का होते हैं प्रोटीन होते हैं। अगला प्रश्न है हमारा इक्यावन नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन ईथर है? निम्नलिखित में से कौन ईथर है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, ठीक है। अगले प्रश्न में चलते हैं बावन नंबर, बावन नंबर प्रश्न कह रहा है हमारा बेंजीन, देखिए बेन बावन नंबर प्रश्न है, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड के जलीय विलयन को गर्म करने से निम्नलिखित में से कौन प्राप्त होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, बावन का ऑप्शन नंबर सी फिनॉल, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, तिरपन नंबर प्रश्न, जब फॉर्मिक अम्ल को सांद्र एच टू एस ओ फोर के साथ गर्म किया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन प्राप्त होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी सी ओ, ठीक है। अगला प्रश्न में चलते हैं, अगला प्रश्न कह रहा है चौवन नंबर प्रश्न, C S three C H O S C W S का I U P S C name पूछ रहा है, I U P S C name पूछ रहा है, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक अम्ल, ठीक है। अगला प्रश्न पे चलते हैं, चौवन के बाद आता है हमारा पचपन नंबर प्रश्न। पचपन नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन टोलेन का अभिकर्मक है? टोलेन का अभिकर्मक है, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा A, A G N S three whole twice plus ion, ठीक है, पचपन का ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न में चलते हैं, छप्पन नंबर प्रश्न। छप्पन नंबर प्रश्न बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन कैनिजारो अभिक्रिया देता है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सीधा सीधा B, H C H O, छप्पन का ऑप्शन नंबर बी। हमारा अगला प्रश्न है संतावन नंबर प्रश्न, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु होता है, प्रारंभिक सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु प्रारंभिक सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। संतावन का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। हमारा अगला प्रश्न है अंठावन नंबर। अंठावन नंबर प्रश्न बोल रहा है हैबर की विधि से अमोनिया के निर्माण में निम्नलिखित में से कौन उत्प्रेरक का प्रयोग होता है? कौन से उत्प्रेरक का उपयोग होता है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, लोहे का महीन पाउडर। अंठावन का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला प्रश्न हमारा उनसठ नंबर प्रश्न बोल रहा है निम्नलिखित में से किस विधि के द्वारा कोलाइडी विलयन का शोधन किया जाता है? एक बार और पढ़ देता हूँ इसको। निम्नलिखित में से किस विधि के द्वारा कोलाइडी विलयन का शोधन किया जाता है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, अपोहन। उनसठ का सी सही होगा। हमारा अगला प्रश्न है साठ नंबर प्रश्न, दो सौ अंठानवे केल्विन पर एक ग्राम चारकोल के द्वारा निम्नलिखित में से किस गैस का सबसे अधिक आयतन अधिशोधित होगा? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा D, N H three, N H three का होगा। साठ का ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है हमारा इकसठ नंबर प्रश्न। इकसठ नंबर प्रश्न क्या बोल रहा है, पायरोलुसाइट निम्नलिखित में से किसका अयस्क है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, मैंगनीज, मैंगनीज का अयस्क है। इकसठ का ऑप्शन नंबर बी। हम अपने अगले प्रश्न में चलते हैं। धातु के ऑक्साइड को कार्बन या कार्बन मोनोऑक्साइड के द्वारा धातु में अवकृत करने की क्रिया कहलाती है। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, प्रगलन। बासठ का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। हमारा अगला प्रश्न है, बासठ के बाद आता है तिरसठ। तिरसठ नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से किस धातु के निष्कर्षण के लिए साइनाइड विधि का उपयोग होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, ए जी, एल्यूमिनियम। ठीक है, हमारा तिरसठ का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है चौंसठ नंबर प्रश्न है, क्रिस्टलीय तंत्र की कुल संख्या कितनी होती है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, सात। कितनी होती है? साठ। चौसठ चौंसठ का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला प्रश्न है पैंसठ नंबर। पैंसठ नंबर क्वेश्चन बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा संयोजक ठोस है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, हीरा। पैंसठ का ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है, किसी धातु को षष्ठभुजीय सोनिल पैकिंग संरचना में समन्वय संख्या होती है। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, छियासठ नंबर प्रश्न है, किसी धातु की षष्ठभुजीय सोनिल पैकिंग संरचना में समन्वय संख्या कितने होते हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, बारह। ठीक है, बारह, यहाँ पे है ना बारह। The coordination number of a metal crystallizing in a hexagonal close packed structure is twelve होता है, बारह। ठीक है, छियासठ का ऑप्शन नंबर डी। अगले प्रश्न पे चलते हैं, सड़सठ नंबर प्रश्न। सड़सठ नंबर प्रश्न बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन आदर्श घोल नहीं है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, क्लोरोफॉर्म प्लस एसीटोन। सड़सठ का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। हमारा अगला प्रश्न है, अड़सठ नंबर प्रश्न बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन अर्धपारगम्य झिल्ली से निकल पाते हैं? ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, विलायक के अणु। अड़सठ का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है विच ऑफ द, नहीं ये नहीं है, हमारा अगला प्रश्न यहाँ पे है, यहीं से चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, यदि 18 ग्राम ग्लूकोज को सौ एक हज़ार ग्राम घोलक में घुलाया जाए तो उस घोल को कहते हैं, यानी कि 18 ग्राम ग्लूकोज को 1000 ग्राम घोलक में घुलाया गया है तो इसको क्या कहा जाता है, zero point one molal, zero point one molal. तो उनहत्तर का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है सत्तर नंबर प्रश्न और हमारा आखिरी प्रश्न chemistry objective का आज तीन अक्टूबर 2023 का। तो सत्तर नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, निम्नलिखित में से किसका क्वथनांक सबसे अधिक होगा? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, जल में एक परसेंट एन ए सी एल। सत्तर का option number C. Which of the following will have highest boiling point, इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा C, one percent N A C L in water. ठीक है, तो यहीं तक आज का हमारा chemistry का objective समाप्त होता है। तो अगर आप लोगों को डेली का डेली सॉल्यूशन चाहिए तो channel को भी Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। अगर इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you, best of luck for next exam.